हेलो एवरीवन स्वागत है आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉब में इस वीडियो में हम एक नए विज्यापन की बात करने वाले हैं जहां काफी अच्छी वैकेंसी आई है पोस्ट ग्रैजवेट टीचर्स एंट ट्रेंड ग्रैजवेट टीचर्स और इसके अला इसके साथ में फीमेल कैंडीडेट एस्सी एस्टी-पी डपलूडी जो कैंडीडेट है उनको यहां पर फीस में जो है वो बिलकुल छूट दी गई है ठीक है उसे पहले अद्वर्टीजमेंट में सब्जेक्ट देख लेते हैं क्वालिफिकेशन देख लेते हैं एस देख जो है बेसिक पे ही जो है 55,000 तक जो है ये रहेगी प्राइमरी टीचर्स की ठीक है या अपर प्राइमरी टीचर्स की ठीक है और यहां पर जो है नंबर ओफ वेकेंसी आई है 112 जिसमें अन्रिजर्व क्राटिगरी की है 58 ग्वालिविकेशन देख लेते हैं प्राइमरी या आपने किया है दो साल का डिपलोमा एलिमेंटरी एजुकेशन में बाइव वटेवर नेम नॉन जिस भी नाम से जाना जाता हो आपके राज्ये में ठीक है और इसके साथ हमें प्लस प्लस जो है टैट भी जो है आपका क्वालिफाई होना चाहिए च्लास 6-2-8 के लिए आप आपने बीए बीए सी बिकॉम जिस भी सब्जेक्ट से आपने किया है और दो साल का आपके पास अगर एलिमेंटरी एजुकेशन में डिपलोमा है तो आप यहाँ अप्लाए कर सकते हैं एक साल का अगर बैचलरी अगर आपके पास बीएड है एक साल का 50 प्रतिशय तंकों के is relaxation for government servant up to 5 year in accordance to order number of vacancy and reservation भी जो है नीचे दिया हुआ है primary school teacher 125 के लिए unreserved category के 31 है जैसे मैंने आपको बताया कि unreserved category की जो है यहाँ पर कुल 58 seat है तो subject wise भी जो है यहाँ पर mention की है जैसे 31 seat जो है unreserved category की है अपर primary school teacher 6 to 8th के लिए 15 seat साइंस math की है general category के लिए है यह और 6 seat language teacher के लिए Hindi, English, social studies के लिए 6 seat रिजर्व है इसी तरीके से OBC, SC, ST ठीक है total जो vacancy है तो यहाँ पर 112 जो है vacancy आई है तो अब देख लेते हैं vacancy जो है किस राज्य से है यहाँ पर all state के candidate बिल्कुल eligible रहेंगे 6 जनवरी 2024 को यह advertisement जारी किया गया है और यह vacancy आई है दादरा, नागर, हवेली एंड दमंड़ी से staff selection board की तरफ से जो है यह vacancy जारी की गई है बिल्कुल सरकारी permanent vacancy रहने वाली है अब देख लेते हैं दूसरी vacancy जो की post graduate teachers की है 75 जो है यहाँ पर vacancy आई है और salary जो है level 8 के according दी जाएगी 47,600 से लेकर 151,100 तक salary यहाँ पर रहेगी यहाँ पर education qualification कहा है कि post graduate 50% के साथ में और साथ में B.Ed आपका होना चाहिए और एक बात जो है ध्यान में रखिएगा आपने 10 तो जिस भी medium से की है English medium में की है Hindi medium में की है ठीक है किस भी medium से की है गुजराती में की है मराथी में की है तो उसी में जितनी भी vacancy है उस subject की तो उसी के लिए आप apply कर सकते हैं 30 साल जो है age limit रखी गई है trained graduate teachers के लिए salary काफी अच्छी है और यहाँ पर graduation के साथ में आपकी graduation में 50% marks होने चाहिए B.Ed. आपका होना चाहिए या फिर आपने 4 साल का B.Sc. B.Ed. या B.A. B.Ed. किया है तो भी आप apply कर सकते हैं आप जिस भी medium से पढ़े हो तो उसी medium में apply करें ठीक है और बस यही मांगा है यहाँ पर CTAT या TAT जो है यहाँ पर मुझे तो नहीं दिखाई दिया कि trained graduate teachers के लिए CTAT या TAT जो इन्होंने मांगा हो यहाँ पर नहीं मांगा है नहीं मांगा है यहाँ ठीक है लेकिन primary और upper primary classes के लिए जो है इन्होंने मांगा है तो यहाँ पर age limit तो 30 साल रखी गई है उसके बाद यह है यहाँ पर detail दिया हुआ है subject wise category post graduate teachers के लिए जैसे English medium में यहाँ पर कुल biology की subject यहाँ पर आप देखें biology, chemistry, commerce, economics, English, geography, history, mathematics, physics, psychology, statistics तो यहाँ पर biology की की कुल 4 seat है chemistry की 5 seat है, commerce की 5 है, economics की 3 है, English की कोई भी vacancy यहाँ पर नहीं आई है English medium में है यह ठीक है, एक जो है geography की है, history की 3 है, maths की 5 है, physics की 6, psychology की कोई भी vacancy नहीं है English medium के लिए, statistics की साथ है तो यह कुल 39 यहाँ पर English medium candidate के लिए post graduate teachers बनने के लिए, उसके बाद जो है mostly बच्चे Hindi medium और English medium वाले ही होते हैं, Hindi medium में आप देख लें कि यहाँ पर biology की आप देखें कोई seat नहीं है, नहीं यहाँ यहाँ पर chemistry की है, commerce और economics की seat है, एक commerce की है, और दो economics की है यहाँ पर दो seat जो है, math, maths की जो है, वो दो seat है, Hindi medium में और इसके अलावा जो है आप देखें, कुल 6 यहाँ पर total number of vacancy है, Hindi medium past student के लिए, यह PZT के लिए है केवल अब essay candidate जिन्होंने 10th गुजराती medium में किया है, या मराथी medium में किया है, तो वो अपना देख सकते हैं language subject में आप देख सकते हैं, यहाँ पर total number of vacancy है, दो है, तो PZT में जो है, वो कुल 75 जो है seat है, यहाँ पर की गई है, ठीक है उसके बाद जो है, trained graduate teachers की जो है, English medium में maths की 30 है, यहाँ पर vacancy, science की 25 है, SST की 29 vacancy है, English की जो है, कोई भी vacancy नहीं है, किसी भी category की Hindi medium के लिए आप देख सकते हैं, trained graduate teachers में 7 vacancy, maths की आई है, और social science की 6 vacancy है, कुल जो है, यहाँ पर 13 vacancy है, Hindi medium past students के लिए Language में जो है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर 15 है, कुल सीटे, English की, ठीक है, भासा, अगर English में आप अप्लाइ करना चाते हैं, English subject के लिए, तो यहाँ पर 15 सीटे हैं तो यह जो है, vacancy के बार में, और भी अच्छे तरीके से आप बारी की से देखिएगा, और इसका link में आप लोगों को share कर दूँगी, ताकि आप अच्छे से इसको देख सकें यहाँ पर जो है, लिखा है, कैसे apply करना है, तो official website पर आना होगा, दमन.nic.in, अबलिक O.J.S, जो J.A.S, तो post graduate teachers will be open from 12 January 2024, बारा जन्वरी से जो है, start होंगे, आप apply कर सकते हैं, और last date रहेगी, एक फरवरी, trained graduate teachers के लिए भी, यही same date है, 12 जन्वरी से लेकर, एक फरवरी तक आप apply कर सकते हैं, अब बात आती है, selection जो है, वो कैसे होगा, चाहे आप यहाँ पर primary school teacher बनने के लिए apply करना चाते हैं, या फिर आप trained graduate teachers 9 से लेकर 10 तक को पढ़ाने के लिए, या PZT में 11, 12 को पढ़ाने के लिए apply करना चाते हैं, तो यहाँ पर detail instruction for candidate लिखा हुआ है, online return exam होगा यहाँ पर, computer based यह exam आपका रहने वाला है, negative marking यहाँ पर रहेगी, 100 marks का यह return exam होगा, ठीक है, आपकी merit list यह 100 marks से आपकी निकाली जाएगी, अब यहाँ पर जो यह 100 questions पूछे जाएंगे, तो इसमें syllabus क्या रहेगा, जैसे ही मुझे पता चलता है, main website पर डाला जाएगा, बिलकुल आप लोगों को inform किया जाएगा, वीडियो के माध्यम से, तो regular रहें चैनल पर, ताकि आप लोगों को, जिस भी राज्य की vacancy निकलती है, सिक्षक भरती के विग्यापन जारी होते हैं, तो आप लोगों तक समय पर पहुँच सके, notification देखने के लिए सबसे पहले, main website पर आना होगा, और उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर लिखा है, third number पर, recruitments, इस पर आप क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर online application for the post of primary and upper primary school teacher, उसके लिए आप लोगों को इस पर क्लिक करना होगा, जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, आपके सामने यह page होगा, और यहाँ पर आप लोगों को नजर आएगा, view 381 के भी, यह PDF फाइल है, डाउनलोड करना है, तो इस पर क्लिक करेंगे, mark बना हुआ है, और यह PDF फाइल पर आप देख सकते हैं, इसको open करके, ठीक है, यह आपके सामने है, पूरा advertisement, लास्ट जो है, यहाँ पर फीस की क्या बात कही है, तो फीस आप देख लें, यहाँ पर फीस जो है, मातर 200 रुपे ही, जो है, यहाँ पर लग रही है, ज्यादा फीस नहीं है, य तो चलिए मिलेंगे next video में, नए राज्य की नई vacancy के साथ सिक्षक से जूरी जितनी भी vacancy निकलेगी बिलकुल आप लोगों को, सबसे पहले में आप लोगों को बताऊँगी, तो चलिए मिलेंगे next video में, thank you